वेल कम टू जेके असे विए टेंशन रखते हैं जिनको लगता है कि करना हो जो लास में जाते हैं सरकों सी मेगजिन पढ़नी है कोण सी पीडियाप्स पढ़नी है तो आप लोगों को वो सब करने की रुवत नहीं पड़ेगी अगर आप लोग मेरे डेली बीसिस पे जो मैं कर बार देख लेते हो उसके बाद आपको करंट अफेर की टेंशन बिल्कुल भी नहीं होगी इसकी गरंटी मैं देता हूं तो एक और चीज जो मुझे आपसे बतानी है कि फीमेल सुपरवाइजर के लिए जेके सबीने जो फॉर्म फिलिंग एफिसे ओपन करी है तो अगर है 100% सेलेक्शन गरंटी का सीक्रेट क्या है बताता हूं देखो नॉर्मली क्या होता है जितने भी फ्रेशर होते हैं उनके माइन में एक ही चीज होती है कि चीजों को कंपिरेट इग्जाम के लिए अगर आप लोग अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते तो आप लोग जोइन कर सकते हैं मारा फीमा सुपोवाइजर को जिसमें हम लोग आपको प्रएड करेंगे विडियो लेक्शर्स, नोट्स, MCQs and test series और सारी according to the exam so that कि आपका 100% selection हो जाए क्योंकि देखो selection के लिए two-way work चलता है हम लोगों का में मक्सद है आप लोगों को best content प्रोइड करना और आप लोगों का है दिल से उस पर महनत करना तो मैंने secret आपको बता दिया कि exam को crack करने का simple सा secret है कि आप लोग जो लोगों को उसकी practice करवाना through MCQs and mock test so that की चीज़े आपके mind में fit हो जाए clear so अगर अभी दके आपने हमारा course join नहीं करा तो अभी install करें हमारी JKSSB online tutorial app from play store and उसके बाद आप लोग course को join कर सकते हो और एक और चीज़ मैं बता दूँ कि हम लोग इसके ओपर एक special discount भी दे रहे है clear तो चलिए अभी से install करिये app और start करिये आप लोगों का female supervisor journey हमारे साथ तो वेल आज के करंडा फेर का जो पहला question है पहले question में पूछा गया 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 बताए तमिल साही सुंदरणजन resigned from her post she was a governor of which state देगे तमिल साही सुंदरणजन ने अपनी post से resign करा ठीके आचा यह कौन ह ठीक है इन्होंने recently आपनी post से resign जो है वो दिया है and she is a governor question में पूछा गया है कि कौन सी state के governor है clear है तो इनका जो state है that is तलेंगना ठीक है तलेंगना की यह governor है and recently इन्होंने अपनी post से resign जो है वो दिया है अगला जो question है पूछा गया है कि बताइए who was awarded the P.V. Narsima Rao Memorial Award recently तो recently P.V. Narsima Rao Memorial Award जो है वो किनको दिया गया है मतलब किनको honor किया गया है तो इसका जो answer है that is Ratan Tata ठीक है Ratan Tata कोन है मुझे बताने की जोत नहीं है explain करने की जोत नहीं है आप सभी लोग चानते है ठीक है तो इ एक चीज़ और बता दू यह award basically उन लोगों को दिया जाता है जो लोग you know social work हो गया है या humanitarian welfare के लिए जो लोग बहुत जादा काम करते है अगला जो question है पूछा गया है कि बताइए who was recently appointed the chairman of center board of secondary education मतलब CBSE के new chairman जो है वो कोन appoint हुए है recently तो इसका जो answer है that is Rahul Singh अचा Rahul Singh कौन ह यह basically senior bureaucrate से senior I.S. officer है और यह बिहार काडर के है और इन्हें appoint किया गया है as a chairman of the central board of secondary education अगला जो question है पूछा गया है कि बताइए who has recently appointed as a new chairman of Prasar Bharti तो Prasar Bharti के new chairman के इनको appoint किया गया तो इसका जो answer है that is Naveen Kumar Segal ठीक है Naveen Kumar Segal यह basically retired I.S. officer है और इनको appoint किया गया है as a new chairman of Prasar Bharti तो के अगला जो question है पूछा गया है कि union minister Arjun Munda ठीक है यह जो picture आप देख रहे है यह Arjun Munda की picture है इन्होंने एक foundation stone जो है वो रखा है center for preservation and promotion of tribal culture and heritage in which state मतब कौन सी state में union minister Arjun Munda ने basically foundation stone रखा एक center के लिए center किसके लिए preservation and promotion of tribal culture and heritage के लिए तो इसका जो answer है that is जार्खंड कहां कौन सी state में रखा है जार्खंड में अच्छे यह union minister of tribal affair agriculture and former welfare minister है ठीक है जिनका नाम है Arjun Munda अगला जो question है अगले question में पूछा गया है कि बताइए which team won the title of second season of women premium league women premium league जो हो रही थी second title जो हो रहा था तो इसमें यह जो title है basically किनों ने जीता मतलब second title जो है वो किस team ने जीता है women premium league में तो इसका जो answer that is royal challenger बेंगलोर ने ठीक है royal challenger बेंगलोर ने second title जो था women premium league का वो जीत लिया है अगला जो question है that is moduli mask ठीक है moduli mask आप देख रहे हो in moduli mask got GI tag belong to which of the following state मतलब moduli mask जो है इसको GI tank मिला है अब बताइए कोंसी state से belong करता यह question में पूछा गया तो इसका जो answer that is Assam क्या answer है Assam अगला जो question पूछा गया है कि बताइए recently इंडिया नेवी ने अपना एक first independent headquarter जो है वो setup करा है जिसका नाम इनों रखा है नो सेना भवन अच्छा यह कौन सी जगा पे इनोंने setup करा है यह question में पूछा है तो इसका जो answer है that is new Delhi कहां पे करा है new Delhi अच्छा यून डिफेंस मनिस्वर राजना सिंग ने इने इनेगुरेट करा है यह नो सेना भवन और यह इंडिया नेवी का new headquarter है कहां पे Delhi contentment पे अगला जो question है that is अट्पका वोर्ड सेंचुरी जो है recently news में देखने को मिला बताईए कौन सी state में located है ठीक है तो इसका जो answer है that is अंदरप्रदेश कहां पे है यह अंदरप्रदेश में अगला जो question है पूछा गया है कि विटाईए वेर वोज दो 16th world social forum 2024 meeting held तो यह sold me world social forum 2024 का जो meeting है यह कहां पे held हो है यह question में पूछा गया है तो इस question का answer आप लोग करोगे comment section में बाकी मिलते है next video में तब तक के लिए थेंगी so much thank you bye bye